हेलो एवरीवन तो हम करते हैं आज वोल्टेज रेगुलेशन, वोल्टेज वोल्टता नियमन, ठीक है? एग्जाम की दृष्टि से ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है? तो वोल्टेज रेगुलेशन क्या होता है, सबसे पहले तो हमें ये देखते हैं कि हम इसका यूज कहाँ करते हैं और क्यों करते हैं। हमें पता है वोल्टेज की जो एवरेज वैल्यू ईडीसी हमारे पास क्या आती है, EDC IDC into RL, ठीक है? या फिर इसको EDC equal to I M upon pi R L लिख लिख सकते हैं, क्योंकि आईडीसी की value I M upon pi होती है। या फिर I am की वैल्यू भी पुट करें तो E M R L upon pi R plus R L, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं हमारे पास जो वोल्टेज है E D C I D C into R L का मल्टीप्लाई होती है, तो हम इससे पता लगा सकते हैं कि जो ईडीसी की वैल्यू वो आईडीसी, ठीक है, दिष्ट जो वोल्टता है ईडीसी वो लोड रेजिस्टेंस आरएल और आईडीसी पर डिपेंड करता है, ठीक है। आरएल और जो हमारी डीसी करंट है उसमें अगर चेंज हो रहा है तो हमारी ईडीसी भी चेंज होगी, ठीक है। पता चल रहा है आईडीसी चेंज होगी, आरएल चेंज होगा तो ईडीसी स्थिर नहीं रह पाएगी, वो भी चेंज होगी। तो ईडीसी जो चेंज होने पर जो वोल्टता है हमारी डीसी जो वोल्टता है वो चेंज होने पर वो कब चेंज होगा, आईडीसी में भी चेंज होगा और आरएल में भी। तो आरएल में जब चेंज हो रहा है तो ईडीसी में चेंज हो रहा है। इससे परिवर्तन को, इस जो चेंजिंग हो रही है इसको मापने के लिए हम वोल्टता वोल्टेज रेगुलेशन का यूज करते हैं। समझ आया कहाँ करते हैं? जब आरएल में चेंज हो रहा है तो ईडीसी में चेंज हो रहा है, आरएल में चेंज होने पर ईडीसी में जो चेंज होगा वो हम कैसे निकालें, उसके लिए हम वोल्टेज रेगुलेशन का यूज करते हैं, ठीक है। तो वोल्टेज रेगुलेशन में जो हमारी रेक्टिफायर होता है उसमें लोड जो परिपथ होता है उसमें लोड हटाने आरएल की वैल्यू हम इन्फिनिटी करते हैं, मतलब कोई लोड ना लगाए, नो लोड की कंडीशन होगी एक लोड की प्रेजेंस में, ठीक है। इन दोनों कंडीशन में हम वोल्टेज रेगुलेशन देखेंगे, ठीक है। तो अगर हम परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन निकालें, परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन निकालें तो हमारे पास वी एन एल, एक बार तुम देख लो फिर समझाऊंगी ये क्या क्या है, V F L upon V N L into hundred, ठीक है। नो लोड, बिना लोड के, बिना लोड की उपस्थिति में वोल्टेज क्या होगी, ठीक है। फुल लोड, लोड की प्रेजेंस में वोल्टता क्या होगी, V N L no load, sorry V F L आएगा यहाँ, ठीक है। तो इनका जो रेशियो होता है वो ही परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन कहलाता है, ठीक है। तो एक बार लिख लो, वी एन एल क्या है, नो लोड, ठीक है? और वी एफ़ एल क्या होगा हमारा? लोड की प्रेजेंस में फुल लोड बोल सकते हैं इसको, फुल लोड। इस कंडीशन में no load R tends to infinity होगा। ठीक है? तो ये है परसेंटेज Voltage रेगुलेशन। अब हम एक बार ईडीसी के दोबारा से देखिए ईडीसी क्या है? E M R L upon pi R plus R L ठीक है? ई एम और अपॉन पाई हम बाहर लें तो हमारे पास यहाँ से हम करें तो R L upon R plus R L बचेगा, ठीक है? इसमें हम आर एल को दोनों से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा? E M upon pi one upon one plus R by R L ठीक है? अब इसको ऊपर ले जाएँ तो E M upon pi one plus R by R L इसकी पावर माइनस वन। अब हम इसको एक्सपेंशन कर सकते हैं इसका। एक्सपेंशन कैसे करेंगे? वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन को कैसे एक्सपेंशन करते हैं इसका? One minus x plus x square by factorial two minus x cube by factorial three, ठीक है? तो इस प्रकार इसका एक्सपेंशन करते हैं। तो इसी प्रकार हम इसका करते हैं। तो इसका करेंगे तो E M upon pi one minus R by R L plus R square by R L square factorial two. तो इनकी जो आगे की टर्म है उसको हम नेग्लिजिबल मानते हैं, ठीक है? ओनली इतनी टर्म लेते हैं क्योंकि आर एल की वैल्यू ज़्यादा होती जाएगी, नेग्लिजिबल मानेंगे। तो हमारे पास ई डी सी क्या आएगी? E M upon pi one minus R by R L. यहाँ तक क्लियर? बुक में डायरेक्ट ऐसे दे रखा है तो समझ नहीं आएगा, तो ये इस तरीके से एक्सपेंशन किया गया इसका और फिर हमारे पास ये ईडीसी की वैल्यू आई, ठीक है। यहाँ से अगर हम निकालें ईडीसी तो इसको हम E M upon pi minus E M upon R L, E M upon R L, ये आर प्लस आर एल होता है, आर को हमने नेग्लिजिबल माना, तो इस कंडीशन में ये क्या हो जाएगा, E M upon pi R L, ये टर्म बचेगी। इसको हम direct I D C put करेंगे क्योंकि ये I D C की वैल्यू होती है I D C R. ये कैसे लिखा समझ नहीं आया होगा, दोबारा समझा रही हूँ मैं, देखो एक बार। ई डी सी यहाँ तक समझ में आ गया, ई डी सी की वैल्यू यहाँ तक देखो, ई डी सी की वैल्यू हमारे पास आई E M upon pi minus one minus R by R L, ठीक है।
इतना क्लियर। अब नेक्स्ट अगर ईडीसी करें तो E M upon pi minus E M R upon pi R L, ठीक है। आर एल को हम आर प्लस आर एल लिख सकते हैं। आर एल को आर प्लस आर एल क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि अगर हम आर एल को इन्फिनिटी माने, इसको अगर इन्फिनिटी माने तो वन प्लस इन्फिनिटी इन्फिनिटी हो जाएगा। तो आर प्लस आर एल को ये इन्फिनिटी के बराबर हो जाएगा। तो हम आर एल इन्फिनिटी तो ले रहे हैं नो लेड, नो लोड की प्रेजेंस में, इस वजह से इसको आर प्लस आर एल लिखा, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, I am, ठीक है, I D C, sorry I D C हो जाएगी। तो E M upon pi minus I D C R, ये हो गई ई डी सी की वैल्यू। यहाँ तक क्लियर बिल्कुल, ठीक है। ये इक्वेशन अब हम इसको ग्राफ में डिनोट करेंगे, वो हम कल करते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर सभी को कि ईडीसी की वैल्यू हम वोल्टेज रेगुलेशन कर रहे हैं जो कि इम्पोर्टेंट है, ये समझ में आना चाहिए सबके। तो ईडीसी क्या है हमारे पास, E M upon pi minus I D C R, ये कैसे आया हम समझ चुके हैं, ठीक है। बाकी फिर भी किसी को समझ नहीं आया हो एक बार पूछ लेना, ओके। कल करते हैं इससे नेक्स्ट।